आप सभी के सामने लेके आया हूँ प्रोजेक्ट स्टार, जिसे आप Pixel Star भी कह सकते हो। और ये कह सकता हूँ मैं कि Poco F4 device के लिए एक one of the best ROM हो सकता है performance, customization, stability and behave के मामले में। क्योंकि आज तक आपने देखा है जितना भी रिव्यू मैंने किया स्पेशली AOSP या फिर MIUI का, उनमें स्कोर के मामले में काफ़ी ज़्यादा डाउन साइड देखने को मिलता है, स्पेशली गीकबेंच वगैरह में। बट ये इकलौता ऐसा मुझे रोम लगा है जो कि काफ़ी स्टेबल फील कराता है, काफ़ी कुछ चीज़ें आपको प्रोवाइड करता है जो कि आपको पसंद आएगा। और आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले कि रोम कैसा है, किस लेवल के कस्टमाइजेशन है और Performance में क्या कुछ हमें ये शो कर पाता है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe. सबसे पहले आप देखो यहाँ पे अबाउट में आपको देखने को मिल जाता है प्रोजेक्ट स्टार, जो कि ऑफिशियल वर्जन है, एंड्रॉयड 13 पे रन कर रहा है। मेंटेनर का नेम है, 1 सितंबर का सिक्योरिटी पैच है और नेक्सस कर्नल वगैरह यूज करा गया है। बैक आते हैं तो यहाँ पे आपको जेस्चर एनिमेशन एंड्रॉयड 14 का मिल जाता है। प्लस में सिस्टम के अंदर आप देखो किस तरीके से आइकन रीडिजाइन है जो कि अच्छा लगा, बट रूल का आइकन वही सेम है। यहाँ पे मल्टीपल अकाउंट है, बैकअप है और यहाँ पे स्टेटस बार जहाँ पे network traffic, sleep, second, auto brightness और डेटा यूजेज मिलता है, just like pixel experience. Another यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वही बटन से related in call, wake up, rotation वगैरह, पार्सल स्क्रीनशॉट वगैरह और जेस्चर्स पे वही सेम pixel वाले सारे सेटिंग्स यहाँ पे दिए गए हैं। बैक आने के बाद आप देखो इनके आइकन भी थोड़े डिफरेंट आपको देखने को मिलते हैं, जो कि मुझे अच्छा लगा। सब में सिमिलर सिमिलर रहता है, इसमें थोड़ा सा चलो अलग तो करा गया है। ह्यूमन का फेस प्लस हार्ट का आइकन दिखाई देता है। अनदर यहाँ पे सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट वगैरह आपको मिलता ही है और हर रोम की तरह ये भी इनक्रिप्टेड रहता है और ऐप लॉक भी दिया गया है, तो ये भी आपको एक एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाता है। इनहेंस प्राइवेसी, स्क्रैम्बल लेआउट वगैरह भी आपको मिलते हैं, जो कि मुझे ये पसंद आया है। अनदर यहाँ पे वॉलपेपर स्टाइल एंड्रॉयड 14 वाला यूज करा गया, जो कि अच्छा लगा देखने में, काफ़ी सही है। जहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको शॉर्टकट के, क्लॉक के, नोटिफिकेशंस के, मोर के अंदर यहाँ पे जो कॉमन आपको ऑप्शन मिलते हैं वो सारे देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे होम के ऑप्शंस पे आपको वॉलपेपर चेंजिंग, थीम्ड आइकन और ग्रिड के ऑप्शन मिलते हैं और यहाँ से आप और भी चीज़ें जो बदल सकते हो, डार्क मोड वगैरह भी इनेबल डिसेबल कर सकते हो। इसके बाद बैक आने के बाद आपको देखने को मिलता है डिस्प्ले, जहाँ पे आपको दिखाई देता है auto brightness, lock, time out, dark mode के अंदर आपको प्योर ब्लैक का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि बहुत सारे लोग प्रीफर करते हैं। लाइव डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पे रीडिंग, कलर और पिक्चर के भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। रिफ्रेश रेट का ऑप्शन है, हाई टच का ऑप्शन आपको मिल जाता है, tap to sleep, wake up, full screen, desktop mode, pocket mode और हाई ब्राइटनेस, जहाँ पे अगर आपको फील होता है आउटडोर में कि भाई ब्राइटनेस थोड़ी लो लग रही है, यहाँ से आप बूस्ट कर सकते हो काफ़ी ज़्यादा। बट मैं कहूँगा कि भाई डिफॉल्ट पे आपका काम चल रहा है तो यूज़ करो, इससे ज़्यादा बूस्ट मत करना, ठीक है। अनदर यहाँ पे डीसी डिमिंग, जो कि बहुत सारे यूजर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल फीचर्स होता है। भाई बहुत सारे लोगों को अमोलेड यूज करते हुए आंखों में दर्द और सिर में भी दर्द हो जाता है, कुछ लोगों को, सभी को नहीं। तो वैसे में ये डीसी डिमिंग आपकी काफ़ी हेल्प करता है। अनदर यहाँ पे बैटरी, जितना मैंने यूज किया है बैटरी मुझे ओवरऑल ठीक लगा है, बाकी अदर Custom ROM जैसा ही, तो मैं यहाँ पे बुरा नहीं कहने वाला।
प्लस में के प्रोफाइल दिया गया है जहाँ से आप परफॉर्मेंस के हिसाब से अपना मैनेज कर सकते हो। फास्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन दिया गया है जहाँ पे आप परसेंटेज वगैरह भी सेट कर सकते हो, मैक्स वगैरह कितना होना चाहिए कितना नहीं। और अनदर यहाँ पे आपको प्रोफाइल मिलता है जहाँ से परफॉर्मेंस आप बूस्ट कर पाओगे। यहाँ पे आपको मिल जाता है टेम्परेचर शो करने का, और आप चाहो तो ट्वेंटी फोर आवर्स का ही ग्राफ एक्टिव कर सकते हो, उससे ज़्यादा का नहीं दिखेगा। नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे आपको सेम वही सारे इनहेंस और हैंड्सअप के भी ऑप्शन मिल जाते हैं और रीट्रैकर भी दिया गया है यहाँ पे, और यूज ऐप कलर बैकग्राउंड के भी ऑप्शन आपको जो मिलते हैं। ऐप्स के अंदर यहाँ पे आपको गेम स्पेस देखने को मिलेगा, डिफ़ॉल्ट वगैरह और बाकी सेम कॉमन चीज़ें, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं दिया गया। यानी जो कस्टमाइजेशन है वो बिल्कुल ही pixel लेवल के हैं, pixel os जैसा है, जो कि मुझे अच्छा लगा है। और यहाँ पे ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग भी, ये भी आपको काफ़ी सही तरीके से जो काम करते हुए मिलती है, रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और डिफ़ॉल्ट लॉन्चर आपको वही pixel वाला ही मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है, काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे जो क्यू एस है वो तो हर एक का सेम टू सेम रहता है, जिसमें आप देख सकते हो किस तरीके से आपको एनिमेशन वगैरह देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप देखो ये पूरा पॉपअप है ना, जब क्लोज हो जाता है तब जाके ब्लर इफेक्ट हटता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो एक थोड़ा सा अलग सा है जो यहाँ पे फील देता है, जिसे आप एज अ बग या न्यू फीचर समझ सकते हो, ठीक है, ये चीज़ सही लगे। और सबसे बड़ा एडवांटेज जो कि इसका खुद का Leica कैमरा इसके साथ डिफ़ॉल्ट दिया गया है, और जब भी कोई Custom ROM में डिफ़ॉल्ट कैमरा मिलता है ना तो भाई मज़ा ही अलग रहता है। तो आप gcam डालो या ये डालो, डिपेंड करेगा आपके ऊपर। अब रही बात यहाँ पे टेस्ट रिजल्ट, तो आते हैं गैलरी पे, जहाँ पे मैंने सब कुछ टेस्ट करके रख रखा है। और इसे डाले हुए दो दिन से ऊपर हो चुके हैं, क्योंकि आजकल मैं थोड़ा बिजी चल रहा हूँ। आप देख ही रहे होगे कि वीडियो काफ़ी डिले डिले मिल रही है, कि दो दो दिन के गैप के बाद मिल रही है, तो यही रीज़न है। अनदर यहाँ पे डिफॉल्ट सिस्टम के ऐप्स इतने ही मिलेंगे, बाकी जो चीज़ आप अपना डाल सकते हो। वॉल्यूम परसेंटेज लेवल आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे आइकन है जो यहाँ पे शो होता है, तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अनदर आप देख सकते हो अन टू टू स्कोर, जो कि मैं M I U I H T edition ROM का रिव्यू करता हूँ ना, उसमें ये स्कोर आते थे, वो भी इससे थोड़ा बहुत कम ही एटी एट के आसपास, जबकि ये नाइन्टी गया है। और मैं कहूँ ये फर्स्ट Custom ROM है जिसमें मैं इतना हाईएस्ट स्कोर देखा है। हर बार most of the time down side रहता है, बट यहाँ पे अच्छा है। गीक बेंच भी भाई टॉप नॉच छप्पर फाड़ रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिला, जो कि poco F4 में हमेशा शिकायत करता हूँ, कोई भी टाइप का रोम हो गीक बेंच हमेशा डाउन साइड ही रहता है। एट सेवेंटी का रिजल्ट तो नज़र ही नहीं आता, नहीं उसके आसपास का, बट यहाँ पे है और काफ़ी ज़्यादा है। अनदर हंड्रेड पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल तीन लाख इकतीस हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे दो लाख चौरासी हज़ार है, जो कि सही है। और उसके बाद मैंने इसका परफॉर्मेंस ऑन कर दिया, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि तीन लाख उन्नीस हज़ार है और दो लाख अठहत्तर हज़ार है, जो कि मैं कहूँगा हल्का सा कम हुआ है, लेकिन नॉर्मल और ऐसे दोनों में सही काम कर रहा है। तो परफॉर्मेंस के मामले में यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं आता इसे यूज़ करते हुए, ये चीज़ अच्छी लगी मुझे, सबसे बड़ा plus point. Another battery drop थर्टी एट के बाद मॉर्निंग में ये थर्टी फाइव जाता है, यानी फुल नाइट में थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप। और जो टाइमिंग है वो है एट आवर्स ट्वेंटी सेवन, यानी करीब करीब साढ़े आठ घंटे का, और सिर्फ और सिर्फ थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप है। तो ये मैं कहूँ अच्छा आपको ड्रेन देखने को मिलता है, यानी बुरा नहीं है, नॉर्मल सा ठीक है। और यहाँ पे अनदर डे आप देखो थर्टी के बाद मॉर्निंग में आता है ट्वेंटी सेवन, यानी यानी फिर से थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप हुआ है, तो ये चीज़ अच्छी लगी। और गेमिंग में आपको एक्स्ट्रा एफ पी एस भी अनलॉक मिल जाता है नाइन्टी वाला, तो ये भी आपको एक एडवांटेज मिल जाएगा। और डिवाइस सर्टिफाइड है, बैंकिंग के ऐप यूज कर पाओगे, फोटो स्टोरेज अनलॉक है तो भाई जितना चाहो उतना अपलोड कर पाओगे, एल वन का सपोर्ट भी मिल जाता है, और कैमरा वगैरह भी हमारा काम है जो कर रहा है। तो ये रोम मुझे रियली में इंटरेस्टिंग लगी और काफ़ी पावरफुल भी लगा है परफॉर्मेंस के मामले में और Stability के मामले में, तो भाई क्या ही कहना। तो मेरी तरफ से तो ये रिकमेंडेड होने वाला है। और रही बात बूट एनिमेशन कैसा है तो देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल का डिफॉल्ट वाला बूट एनिमेशन दिया गया है, जो कि ये भी ठीक है, जो कि मोनेट इफेक्ट के साथ आता है। तो आपका क्या ओपिनियन इस ओएस के बारे में कमेंट जरूर करना। और हाँ, मेरे तरफ से तो भाई ये बिल्कुल ही पास है, एकदम ए वन ग्रेड लेके आया है। लेकिन आपके नज़र में इसकी क्या पोजीशन है, आप इसे ट्राई कर चुके हो या ट्राई करने वाले हो, कमेंट जरूर करना। और डालना कैसे, तो वही ए डी बी साइड लोड का मेथड यूज करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और एफ डब्ल्यू डाल लेना ताकि आपको फाइव जी का सपोर्ट मिले और रोम का जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको जो बूस्टेड देखने को मिल सके। सो, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.